विधानसभा चुनावों के बाद मतगणना को लेकर बनाए गए स्ट्रांग रूम के बाहर अब सुंदरनगर में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी ने भी सुरक्षा व्यवस्था को मद्देनजर रखते हुए अपना तंबू मंगलवार को गाड़ दिया है। यहां पर 24 घंटे कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता तीन चरणों में अपनी अपनी ड्यूटी का निर्वहन स्ट्रांग रूम के बाहर लगाएँगे। वहाँ पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों की सुरक्षा के लिए प्रशासन की ओर से सीसीटीवी कैमरे की एलईडी बाहर लगा दी गई है और कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता तीन शिफ्ट में अपनी अपनी ड्यूटी का निर्माण कर रहे हैं और बराबर निगरानी स्क्रीन और स्ट्रांग रूम पर बनाए हुए हैं। इस संदर्भ में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी सुंदरनगर के चेयरमैन हेमंत शर्मा का कहना है कि स्ट्रांग रूम के बाहर सुंदरनगर में भी कांग्रेस पार्टी ने अपना तंबू लगा दिया है और बाकायदा तमाम औपचारिकता की प्रक्रियाओं को पूरा करते हुए प्रशासन की मंजूरी मिलने के बाद इस प्रक्रिया को अमली जामा पहनाया गया है।
स्ट्रांग रूम के लिए हम एसडीएम साहब से मिले थे और हम चाहते थे कि जो भी स्ट्रांग रूम है वो हमारे वर्करों की निगरानी में रहे। कोई आदमी जाता है, नहीं जाता तो उसकी पूरी हम निगरानी कर सकें। तो इसलिए हमने इनसे रिक्वेस्ट की थी और इन्होंने हमें अलाउ कर दिया और और हमने फिर उनको एलडी के लिए रिक्वेस्ट की ताकि हमारे लोगों को कोई असुविधा का सामना ना करना पड़े। और जो हमारा टेंट लगा उसके सामने हमें बोला कि एलडी लगा दी जाए क्योंकि ठंड बहुत है और कहीं हमारे जो वर्कर हैं बीमार ना हो जाए। तो उन्होंने सारी व्यवस्था जो है विधिवत ढंग से कर दी गई है। और इसमें ऐसा है जो जो पीछे जो चुनाव हुए उसमें जो हेरा फेरी हुई, एक ही रेंज से सारे पिछले चुनाव में हमारे कैंडिडेट हारे। मंडी जिला से दस के दस कैंडिडेट जो है वो एक ही रेंज से, कोई पाँच मतलब ऐसा नहीं हुआ कि भी कुछ मार्जिन दस हज़ार से ही उनको वो डिफीट मिली। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हमने सभी कार्यकर्ताओं ने, सुंदरनगर कंस्टिट्यूंसी के सभी कार्यकर्ताओं ने मिलके ये डिसीजन लिया कि हम उसकी निगरानी करेंगे और हमने मन कहा कि हम अच्छे ढंग से उस कार्य को निभाएंगे, कोई गुंडागर्दी नहीं होगी, कोई ऐसा कहना नहीं हो जिससे आपको भी शर्म महसूस होने पड़े। तो इसलिए हमारे वर्कर हमने ड्यूटी लगाई है, तीन शिफ्ट में काम कर रहे हैं, आठ बजे से लेकर आठ बजे तक नाइट ड्यूटी, आठ से दो बजे तक दूसरी शिफ्ट और और दो बजे से आठ बजे तक तीसरी शिफ्ट जो काम करेगी।
दोपहर।
और
कैसा महसूस हो रहा है स्ट्रांग रूम के बाद, क्या फीडबैक मिली है अब तक आपको?
अभी तो ऐसा कुछ नहीं, ठीक है, अब हमें हमारी निगरानी में है, ऐसा अभी तो कोई कुछ नहीं ऐसा। तो अगर जो है ऐसा भी होगा तो हमने टेलीफोन नंबर दिए हैं, ऐसा कोई लगे तो तुरंत फ़ोन करें और ताकि हम एस डी एम या डी सी से बात कर सकें।
ठीक सर।
जैसा कि हम देख रहे हैं कि ईवीएम को लेकर पूरे देश में बहुत सी शंकाएँ लोगों के मन में हैं और हमारे मन में भी वो उत्पन्न हो जाती हैं जब हमने देखा कि प्राइवेट गाड़ियों में जगह जगह पर लोग ईवीएम अपने मन मर्ज़ी के अनुसार, बेशक उसके लिए सरकार का जो मर्ज़ी अपनी एक्सप्लेनेशन दे, मगर जो चीज़ एक बारी हो गई उसकी वजह से जो शंका पैदा होना है वो बहुत ज़रूरी है और लोकतंत्र की सुरक्षा के लिए जो ये पहरेदारी है वो बहुत ज़रूरी है। और सुंदरनगर में ये चीज़ इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पिछले पाँच साल में सुंदरनगर हब बन के रह गया घोटालों का, चाहे वो परीक्षाओं से संबंधित हो या शराब कांड जैसे मामले हों, हर चीज़ में सुंदरनगर अव्वल रहा है इन घोटालों के मामलों में। तो उसी वजह से हमारे इसमें ये जो शंका है तो ईवीएम को लेकर भी कि ये बड़ी कोई बड़ी बात नहीं है कि प्रशासन इसमें शामिल हो।
क्या दिनचर्या?
जी आ, हमने एसडीएम महोदय से आ, ये रिक्वेस्ट पहले भी की थी और हम शुक्रगुजार हैं उन्होंने कि उनको उन्होंने हमें जो सीसीटीवी है वो नीचे ही उपलब्ध करा दिया। अदरवाइज़ पिछले एक हफ़्ते में ये यहाँ पे उपलब्ध नहीं था। उसके लिए सिर्फ एक दो लोग जा सकते थे ऊपर, वो भी सिर्फ कुछ समय के लिए। अब ये हम हमारे सामने एट अ टाइम स्क्रीन लगी हुई है तो हमारे लिए भी ये ईज़ी हो गया है कि हमारी जो शंका है वो ठीक रहे। फोर सेवन है जिसमें सीनियर कांग्रेस से लेकर युवा कांग्रेस के जितने भी लोग हैं अपने उससे ट्वेंटी फोर सेवन यहाँ पे अपनी ड्यूटी दे रहे हैं अपने उसके अनुसार। जब जिसको जो सीनियर्स हैं वो दिन में आ जाते हैं और जो युवा साथी हैं वो शाम को अपनी ड्यूटी देते हैं। जी।
हिमाचल में चुनावों की बेहतरीन कवरेज के बाद अब पंजाब और जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं हम। आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश करेंगे हम। आपकी आवाज को प्रशासन तक पहुंचाएँगे हम।
किसी भी समस्या या परेशानी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। हम हैं AMI NEWS, आपकी आवाज़।
आपकी आवाज।